Good morning day students and friends दोस्तों आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं William Shakespeare के बहुत खुबसूरत सॉनेट सॉनेट नमबर 130 फ्रेंट्स आपको पता है William Shakespeare अपने लिट्रेरी केरियर में 37 प्लेज, 154 सॉनेट्स and a number of short stories and lyrical poems ये लिखे हैं फ्रेंट्स, William Shakespeare को English literature के दुनिया में बादसा माना जाता है आप सब लोगों को पता होगा और खास करके जो 12th के स्टूडेंट्स हैं भी ए 1st पार्ट के स्टूडेंट्स हैं तो आपको ज्यादा समझ में आएगा और ये ऐसा सॉनेट है कि वर्ट्स वर्थ भी इस स्टूडेंट के बादे में बोले हैं Shakespeare's Best Sonnet और जितने भी पोएट्स हैं जितने भी पोएट्स हैं सब कुछ न कुछ इस स्टूड नमबर 130 पे कमेंट किये हैं अपना best कमेंट दिये हैं अपना best compliments दिये हैं Shakespeare को तो friends अभी हम लोग चर्चा करने वाले हैं Sonnet नमबर 130 इस सॉनेट को सुनने से पहले friends इस चैनल को लाइक कर दीजिए निश्चेत रूप से सब्सक्राइब कर दीजिए निश्चेत रूप से ताकि मेरी वीडियो आप तक इस चित रूप से पहुँच सके friends बहुत अच्छा ही और मज़दार पोएम है आप दियान से सुरू से लास्ट तक जवर देखेंगे जवर सुनेंगे जब आप लास्ट तक सुनेंगे तो मेरी उमीद है आसा है कि आप बेहतरीन धंग से इस पोएम को समझ जाएंगे friends my last duchess भी आप पढ़े होंगे छोटा सा पोएम है लेकिन अभी हम लोग जो पढ़ने जा रहे है my mistress eyes अब देखिए mistress eyes ये किस तरह William Shakespeare अपने लव को किस तरह बढ़न करते है my mistress eyes are nothing like the sun coral is far more red than her lips red friends my mistress eyes ये कह रहा है William Shakespeare कह रहा है कि मेरी जो mistress की eyes है वो सूरज के तरह चमकदार नहीं है उतनी चमकती हुई आख नहीं है coral is far more red than her lips red और मेरी जो beloved है उसकी जो lip है उससे तो ज़्यादा लाल मूंगा होता है इसलिए उतनी भी लाल नहीं है जिदनी मूंगा होती है तो friends अब third line देखेंगे अगर बर्फ की तरह सुंदर है बर्फ की तरह उजली है यहाँ पर snow एक comparison के sense में आया है तो इसकी जो चाती है बर्फ से है वो ऐसा क्यों है dim lighted है, grey, brown है ऐसा क्यों है अगर इसके बाल तार जैसे लग रहा है ब्लैक वायर जैसे लग रहा है तो फिर यह सिर पे ऐसा grow क्यों कर रहा है चुकि बाल तो रेसम जैसी होती है सुंदर लेकिन यहाँ पर वायर जैसी दिख रही है I have seen roses damaged red and white I have seen roses of different colors white देखे है different colors के देखे है लेकिन यह मेरी जो प्रेमी का है इसके गाल पे तो ऐसी कोई फूल जैसी खुसबो फूल जैसी कोई शुंदरता तो दिखनी ही रही है but no such roses see eye in her chicks chicks means गाल होता है आप तो समझे रहा है इसके गाल स्पेस के चीन पे ऐसी कोई गुलाब जैसी figure नहीं देखती है and in some perfumes is there more delight than in the breed that from my mistress ricks मेरी जो mistress है इसकी जो ricks है यानि कि यह जो स्वांस लेती है छोड़ती है इसके body की जो बद्बू ने smell है न वो smell कैसी perfume जैसी नहीं देखती है इससे तो लाग कुना बेहतर बहुत बेहतर perfumes है जो कुछ flowers से आते है जब जंगल आप जाएंगे तो जंगली flowers है न वो भी खुस वो इससे बेहतर देती है और इसके body से ricks से तो बद्बू निकलती है I love to hear her speak yet will I know यह सब जानने के वावजूद भी हम इसको सुनना ज्याधा पसंद करते हैं बेहतर ढहं से पसंद करते हैं क्योंकि मैं प्यार करता हूँ इसलिए सुनना पसंद करता हूँ that music has a far more pleasing sound लेकिन सुनते तो हैं प्यार करते हैं तो इसकी आवाज सुनते हैं सुनना पसंद करते हैं प्यार करते हैं लेकिन वास्तत तो यह है कि इसकी जो आवाज है इससे ज़्यादा प्लिजर इससे ज़्यादा प्लिजिंग साउंड तो म्योजिक की है अगर कहीं कोई म्योजिक चलती है तो इससे ज़्यादा बेहतर अच्छा लगता है इससे ज़्या कि जो woman है, इस तरह की जो देवी है, इसको आज तक धर्ती पे मैंने कभी नहीं देखा, कभी नहीं देखा चलते हुए, when she walks, जब ये चलती है, तो एक different style दिखती है, threads on the ground, जब ये धर्ती पे चलती है, तो लगती है, कोई देवी देवता किसी दूसरे गड़ा से आकर के चल रही है, लेकिन इसकी figure तो समान ने एक औरत के तरह दिखती है, and yet by heaven, I think my love as rare, as any see belied with false compare, friends, अगर हम ये कहें, कि मेरी जो ये beloved, मेरी जो प्यार है, ये rare of rares है, ये शमान ने तरह पे मिलने वाली नहीं है, मेरी जो नजर है, मेरी जो side है, जिस side से मैं प्यार करता हूँ, ये rare of rares है, uncommon है, common नहीं है, friends, अगर हम किसी औरत से इसकी तुलना करते हैं, किसी खुबसूरत औरत से तुलना करते हैं, तो ये complete false होगी, belied with false compare, तो ये तुलना जो है न, ये false हो जाएगी, untruth हो जाएगी, truth नहीं होगी, तो friends, my mistress eyes, अभी आप देखे, 130, four friends इस poem में, three quadrants हैं, एक quadrants में चार लाइन होते हैं, और last में दो heroic couplets हैं, तो heroic couplets पे जाने के बाद परता चलता है, कि William Shakespeare के अंदर कितनी प्यार affection है, lust है, आगे हलांकि अपने एक sonnet में lust और affection को अलग-अलग किये हैं, अलग-अलग ideas के साथ बताया हैं, logic दिये हैं, बट इस poem में आप देखेंगे, three quadrants है, और last heroic couplet है, तो heroic couplet final judgment होता है, इसमें पता चलता है, William Shakespeare, negative aspect को बता रहा हैं, positive aspect को बता रहा हैं, पहले तो लगता है, ऐसा quadrant पढ़ने के बाद कि ये तो इसके negativity को बता रहा हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, last में आप जब आप पढ़ेंगे heroic couplet को, तब आपकी इसकी positivity पता चलेगी, by William Shakespeare, thank you friends, by best of luck, and we'll meet in next videos.